अगर गाइज आप ऑनलाइन मीटिंग काफ़ी ज़्यादा करते हो, जैसे zoom meeting, Google meeting, तो गाइज ये वीडियो आपके काफ़ी काम आने वाली है, क्योंकि आज हम अपने webcam को सुधारने वाले हैं। अब गाइज जब भी हम ऑनलाइन मीटिंग करते हैं तो हमारा जो लैपटॉप का webcam होता है वो इतना अच्छा होता नहीं है। हमारी शक्ल तो दिखा देता है, पर जो हमारी जो खूबसूरती होती है वो उसमें नहीं दिखती, क्योंकि आप जानते हो कि लैपटॉप के कैमरे कितने बेकार होते हैं। तो आज क्या करने वाले हैं हम, आज हम अपने फ़ोन को एज अ webcam यूज़ करेंगे और जो आपके फ़ोन का कैमरा होता है वो कितना अच्छा होता है, तो गाइस आपकी शक्ल भी अच्छी आएगी और आपकी जो वीडियो क्वालिटी होगी वो भी काफ़ी अच्छी आएगी। अब यहाँ पर आप अपने आईफोन को भी यूज़ कर सकते हो, अपने एंड्रॉयड फ़ोन को भी यूज़ कर सकते हो। और गाइस जो आज मैं आपको सॉफ्टवेयर बताने वाला हूँ जिससे आपका फ़ोन एज अ webcam बनेगा, वो बिल्कुल फ्री है, उसके लिए आपको कोई भी पैसे नहीं देने और काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करता है। सिर्फ एक बार आपको सेटिंग कर देनी है, उसके बाद गाइस आपका फ़ोन हमेशा कनेक्ट रहेगा आपके पीसी से। जब भी आपको ऑनलाइन मीटिंग करनी है सिर्फ एक बटन दबाना है और आपका फ़ोन आपके पीसी से कनेक्ट हो जाएगा और webcam बन जाएगा। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना है क्योंकि ये आपके रियली में काफ़ी काम आएगी। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा जो बिल्कुल ओपन सोर्स है और बिल्कुल फ्री है और गाइस आराम से आप डाउनलोड कर सकते हो। इस सॉफ्टवेयर का नाम है गाइस obs, obs studio। बहुत लोग तो इसको जानते होंगे और बहुतों के पीसी में पहले से इंस्टॉल होगा। अगर आपके इसमें नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे करना है। तो गाइस यहाँ पर मैं अपने पीसी की स्क्रीन पर आ चुका हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पर गूगल पर सर्च करना है obs studio. First ही फर्स्ट obs की यहाँ पर वेबसाइट आ जाएगी, इसे आप ओपन कर लीजिए। अब गाइस ये सबके लिए आता है, लिनक्स के लिए भी आता है, मैक के लिए भी आता है, विंडोज़ के लिए भी आता है। तो जो भी आपका पीसी है उसके रिलेटेड आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर मैं विंडोज़ के लिए कर रहा हूँ तो मैंने यहाँ पर विंडोज़ पे क्लिक कर दिया है। इसकी जो साइज़ है वो है वन हंड्रेड सेवनटीन एम बी, तो इतना आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद गाइस सिंपल सा सेटअप है तो आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद गाइस आप देखोगे तो कुछ इसका ऐसा इंटरफेस है। और गाइस अब हम कनेक्ट करते हैं अपने फ़ोन को अपने पीसी से, जिससे वो webcam बने। अब इसके लिए काफ़ी सिंपल सा प्रोसेस है और वायरलेस प्रोसेस है, आपको कुछ भी यूएसबी पेन ड्राइव की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको चले जाना है अपने पीसी पे और गाइस ये वेबसाइट ओपन कर लेना है। इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखी है। इसका नाम है गाइस विडो डॉट निंजा। अब गाइस जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन करोगे ना तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर जो सबसे राइट में ऑप्शन आपको दिखेगा दिखेगा क्रिएट रीयूजेबल लिंक, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे ना गाइस तो आपके सामने कुछ सेटिंग्स आएगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो। अब ये सेटिंग्स को गाइस आप कुछ भी कर सकते हो, जैसे कि आप ऊपर नीचे कर सकते हो, यहाँ पर आप अनलॉक कर सकते हो, या फिर गाइस यहाँ पर आप इनेबल कर सकते हो stereo as a pro H D audio को। तो जैसा आपको करना है कर सकते हो, पर मैं आपको एक सेटिंग बताऊंगा जो कि आपको इनेबल करनी है। वो है गाइस कि यहाँ पर आपको टारगेट वीडियो रिजोल्यूशन को हाई पे कर देना है और उसके बाद गाइस आपको जनरेट द इन्वाइट लिंक पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक क्यूआर कोड आएगा। अब इस क्यूआर कोड को गाइस आपको अपने फ़ोन से स्कैन करना है। स्कैन आप कैमरा से कर सकते हो या फिर पेटीएम, गूगल पे, वो जो स्कैनर आता है ना जिससे हम स्कैनर को स्कैन करते हैं, वो गाइस उससे भी स्कैन कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पर मैं करके आपको दिखा रहा हूँ। उसके बाद गाइस अब एक वेबसाइट आपके फ़ोन के ऊपर ओपन होगी और ये वेबसाइट आपको दो ऑप्शन देगी, एक होगा शेयर योर कैमरा और एक होगा शेयर योर स्क्रीन। तो हमें अपने कैमरा शेयर करना है तो हम शेयर योर कैमरा पे क्लिक कर देंगे उसके बाद गाइस यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा स्टार्ट का बटन। स्टार्ट के बटन पे यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टार्ट के बटन पे क्लिक करोगे तो आपका जो Phone है वो एक webcam बन जाएगा। अब गाइस आपके अपने Phone को बस यहीं रख के छोड़ देना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर जो पीसी में क्यूआर कोड खुला था ना, उसके नीचे आपको एक लिंक दिख रही होगी, जो कि गाइस यहाँ पर आपको दिख रही होगी इस कलर में, तो यह वाला आपको कॉपी कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे अपने आप कॉपी हो जाएगा। और उसके बाद गाइस आपको obs studio open कर लेना है और यहाँ पर आपको दिखेगा प्लस का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना। आप यहाँ पर आपको ब्राउजर पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपने Phone का नाम लिख देना है या फिर कैमरे का नाम लिख देना है जिससे कि आपको याद रहे। तो यहाँ पर मेरा ये आईफोन का कैमरा है तो यहाँ पर मैं आईफोन लिख रहा हूँ और ओके कर दूंगा। उसके बाद जो लिंक आपने कॉपी करी थी उसे यहाँ पर आप पेस्ट कर दो और वीडियो रिजोल्यूशन जो मैं डाल रहा हूँ वो डाल दो twelve eighty into seven twenty और नीचे के दो ये चेक बॉक्स है इनको भी गाइस आपको ऑन करके स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टार्ट पे क्लिक करोगे आपका जो Phone है वो कनेक्ट हो जाएगा आपके पीसी से। और गाइस देख सकते हो कि गाइस मेरा जो कैमरा है वो कनेक्ट यहाँ पर हो चुका है। और गाइस ये रियली में काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करता है। और ये जो प्रोसेस मैंने आपको बताया ना, ये सिर्फ आपको एक बार ही करना है। एक बार आपने कर लिया ना उसके बाद कोई दिक्कत नहीं है। आपके के आपके Phone के अंदर जो आपने लिंक ओपन करी थी ना, वो लिंक कहीं ना कहीं सेव कर लेना, क्योंकि गाइस उस लिंक पर वापस जाओगे तो वापस ये कनेक्ट हो जाएगा। तो एक बार ही आपको ये प्रोसेस करना है, बार बार करने की जरूरत नहीं है। तो गाइस यहाँ पर पूरी तरीके से कनेक्ट हो चुका है जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो। अब आता है सबसे मेन इंपॉर्टेंट कि भाई चलो ठीक है obs तो कनेक्ट हो गया, पर अब इसे हम अपने जूम और Google Meet पर कैसे कनेक्ट करें, क्योंकि मीटिंग तो वहीं होती है और वहीं हमें अपने Phone को एज अ webcam यूज़ करना है। तो उसके लिए गाइस आपको यहाँ पर obs पे एक ऑप्शन दिख जाता है स्टार्ट वर्चुअल कैमरा, इस पर गाइस आपको क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो गाइस ये जो आपका obs के है वो एक कैमरा बना देगा वर्चुअल। अब इसे गाइस आपको सेट करना पड़ेगा अपने जूम और Google Meet पे, दोनों पे सेम प्रोसेस है। मैं Google Meet पर आपको करके दिखा रहा हूँ। तो Google Meet यहाँ पर ओपन कर लिया है, यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग में और यहाँ पर आपको चले जाना है वीडियो पे, और जो कैमरा है जो कि आपका webcam सिलेक्ट होगा आपके लैपटॉप का, तो उसको हटा के गाइस यहाँ पर आपको स्टूडियो या फिर obs कैमरा आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओके कर देना और गाइस आपका जो कैमरा है वो कनेक्ट हो जाएगा आपके Google Meet से और गाइस आपका Phone का कैमरा आराम से यहाँ काम करेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये सेटिंग करनी है, ये सेटिंग आप जूम पर भी कर सकते हो या फिर दूसरी टीम्स पर भी कर सकते हो, सब पर सेम सेटिंग रहती है, वो कर लो। और गाइस आपका जो Phone का कैमरा है वो एज अ webcam यहाँ पर यूज़ होने लग गया है। तो गाइस काफ़ी सिंपल था, बस थोड़ा सा प्रोसेस टिपिकल है जो कि मैंने आपको बताया था लिंक वाला, वो एक बार आपने कर देना। उसके बाद गाइस आपका phone as a webcam बन चुका है और गाइस जो भी करना है आराम से आप मीटिंग कर सकते हो। और क्वालिटी भी गाइस काफ़ी खतरनाक आती है, टेन एट्टी पी क्वालिटी आती है और गाइस आपकी मीटिंग में चार चांद लग जाएंगे। तो होपफुली गाइस आपको ये मेथड अच्छा लगा होगा एंड गाइस आप इस मेथड को ज़रूर यूज़ करो, आपके काफ़ी काम आएगा, क्योंकि जो हमारे लैपटॉप का जो कैमरा होता है वो इतना अच्छा नहीं होता है और जो मार्केट में webcam मिलते हैं वो भी इतने अच्छे नहीं होते हैं, महंगे भी आते हैं एंड गाइस सबसे मेन इतनी अच्छी क्वालिटी भी प्रोवाइड नहीं करते हैं। सबसे बढ़िया क्वालिटी हमारे Phone के कैमरा की होती है, तो उसको ही हमने एज अ webcam यूज़ कर लिया और गाइस आराम से आप उससे मीटिंग कर सकते हो। तो होपफुली गाइस आपको ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। अगर इस टॉपिक के रिगार्डिंग कुछ भी दिक्कत आ रही है, कुछ भी आपको एरर आ रहा है तो गाइस कमेंट करके पूछ सकते हो, उसके ऊपर सॉल्यूशन देने की पूरी मैं कोशिश करूंगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। जब तक जय हिंद, जय भारत।